प्रदीप साहू जी, प्रकास संट जी, श्री रविंद्र कुमार राय जी, श्री दिनेश यादव जी, और आज गीडी की ये अित्यासिक भुमी पर इतनी बड़ी संख्या में आये हुए माताओ, भाईओ, मैनों और मेरे जीगर के टुकडे जैसे युवा मित्रों, मित्रों सबसे पहले, गीडी की ये महान भुमी पर आकर, मैं बापा भैद्यनाथ और सक्ति पिट जय दुर्गा सक्ति को प्रणाम करकर मेरी बात की शुरुआत करना चाहता हूं ये पवित्र भुमी, जहां पारसनाथ की पहाड़िया आई है, वहां जैन समुदाई के तेईस तेईस तिर्थन करों ने, यहां पर तबस्या करकर, समग्र जगत के कल्यान का रास्ता प्रसस्त किया है, यही वो गीडी की महान भुमी है, और यह गीडी की भुमी जो पांडू लिपिया उपलब्द है, इसके आधार पर महान मुंदा राजाओं की यह राजदानी गीडी को मैं बार बार प्रणाम करता हूं, बार बार नमन करता हूं, मित्रो, यहाँ पर मैं अमर सहीद, सिद्धो कानों और चांद भेरों और दो जुड़वा मैंने, फूलों जानों को भी प्रणाम करकर, वो अमर हुतात माताओं को मेरी सद्धान जली अमर अर्बीत करता हूं, मित्रो, आज, जारखन के चुनाओं के अंदर, मैं कई दिन से गुम रहा हूं, पूरे जारखन के अंदर, जारखन की जंता तै करकर बैठी है, कि इस बार कमल फूल की सरकार फिर एक बार बनानी है, नरेंद्र मोदी जी के नेत्रुत में, जारखन को विकास के रास्ते पर ले जाना है। ही सहाबादी को विजायक बनाएगा, इसलिए वोट मत दिजे, कोई मंत्री बने, मुक्ख्य मंत्री बने, इसलिए वोट मत दिजे, कमल के निसान पर आपने दिया वोट, जारखन दो और देश को विकास के रास्ते पर ले जाएगा, इसलिए वोटिंग करने हैं मित्रो ए विगीडी जार्खन की एकोनोमी में वानिज्य में एक उभरता हुआ सेर जार्खन के अंदर आज जो गट बनबन सामने है वो रात नितिक फाइदा उठाने उगाला गट बनबन है मैं भाई हेमन को पुछना जाता हूँ क्याद मुख्य मंत्री बनने के लिए जिस कॉंग्रेस की घोदी में बैट कर आप आए हो जार्खन के युवाओ पर घुली चलाने वाली वही कॉंग्रेस है मैं आपको जार्खन की जंता को याद दिलाने आया हूँ के समखड़ा जार्खन जब अलग जार्खन राज्यकी मांग के साथ अनदोलन कर रहा था जार्खन के युवाओ आधिवासी युवाओ पिछल समाच के युवाओ रोड पर थे पूलिस लाखिया भाँज रही थी, टियर गेस दाग रही थी, गोलिया चला रही थी, उसवर जार्खन की रचना का विरोध कौन कर रहा है। जार्खन को बनने के लिए रास्ते में रोड़ा हुद कैने जार्खन को किस ने बनाया? माताओ बहनों भाईयों, जब देश में अतल बियारी बातपई की, कमल की सरकार बनी, अतल जी ने जार्खन को बनाने का काम किया। रगुवर्दास और नरेंद्र मोदी की छोड़ी ने जार्खन को आगे बढ़ाने का काम किया है विकास के रास्ते पर आगे ले जाने का काम किया है जिस जार्खन के अंदर जिस जार्खन के अंदर नक्सलवादियों का नंगा नाच दिखाई पड़ता था आज मैं कहने आया हूँ नरेंद्र मोदी और रगुवर्दास दिने नक्सलवादियों को बीस फूर्ट नीचे जमीन में दबा देने का काम ये भारतिये जनता पार्टी किया है मुझे बताओ माताओ वेनो मुझे बताओ यो हो नक्सलवाद के रहते जार्खन का विकास हो सकता है क्या जोर से बोलो हो सकता है क्या कि और एक कॉंग्रेश और एक भैमन सोरेण की सरकान नक्सलवाद को रोगनी नक्सलवाद को केवल और केवल हमारे नेतार नरेंद्र मोदी ही रोक सकते हैं नरेंड रमेडी ही और मित्रों कॉंggakरेश और जार्खन मुक्ती मोड़चा है जब जब मुखह मिला जार्खन को लुटने में कोई कसर नहीं करी्य यहां से थेले के ठेले भड़कर दिल्ली के धर्बार में रूपया ले जाते थे जो रूपया मेरे जार्खन के घरीब विकार युवाओं के विकार के लिए रूपया था आपने यहाँ पर एक सरकार बनाई जो सरकार गरीबों की सरकार बनी जो सरकार विकास की सरकार बनी और आज जार्खन विकास के रास्ते पर आगे चल गया है मैं सिर्फ गीडी की पहले बाग करता हूँ सिर्फ गीडी क्षेत्र के अंदर बड़ी के अंदर एंजिनरिंग कॉलेज बनाने का काम यह भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार ने किया है सिर्फ गीडी सहर के अंदर छे से ज्यादा बगीचे बनाकर गीडी को ग्रिन बनाने का काम किया है पुर्वी मंदल के अंदर बड़ा कर नदी पर पूल बनाकर पचास साल पुरानी समस्या का समधान यह भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार ने किया एक गीडीक सेत्र के अंदर दोसो त्रैटीस करोड रुप्या खर्च करकर दोसो पचत्तर किलोमीटर रोड का जाला बुनकर आज युवाओं को आने जाने की व्योस्ता करने का काम यह भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार ने किया सतर सतर साल तक सतर सतर साल तक के कॉंग्रेस की सरकार चली गरीबों के घर में बिजली नहीं जाती थी आदिवासियों के घर में पिछड़ा समाच के घर में दलीतों के घर में बिजली नहीं पॉती थी आज ये विदान सबा का तीन सो सतर से सतर गाउं में बिजली पॉचाने का काम नरेंद्रमोधी और रघुवर्दास नीं समाब कर देंगे का मातायवेय न हैंने बैठी यह पर सक्तर साल इस राहुल बाबा की पाइटी ने सासन किया सथ अरे कहा है को वही विचारे का मजाक पुडता रहे हो Digital I की पारटी ने चार-चार पिडी तक सासन किया मगर गरीब माताओं के लिए गरीब बेहनों के लिए गरीब बेटियों के लिए स्वाचाले का काम नहीं कर पाए गरीब गर की माताओं बेहनों को कुद्रती प्रक्रिया के लिए सर्म के मारे खुले में कुद्रती प्रक्रिया के लिए जाना पड़ता था मित्रो नरेंद्र मोदी जी एक चाय बेचने वाले के घर में पैदा हुआ एक घरीब मा का बेटा है घरीब मा का लाल अद्देश का प्रधान मंत्री बना है उसको मालूम है कि घरीबों की तकलीब क्या है सिबेगीडी शेत्र के अंदर 45,000 से ज्यादा सोचाले घरीब के घर में बना कर लाखों माताओं बेनों को सर्म से मुक्त करने का काम यह भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार ने किया है लगबग यही शेत्र के अंदर लगबग 1,22,179 चात्रों को चात्रवृत्ती देकर उनका जीवन का रास्ता प्रसस्त करने का काम यह भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार ने किया है 28,214 युवाओं को बच्चियों को बच्चों को साइकल देकर प्राथमिक सिक्षा और मद्धमिक सिक्षा पूर्ण करने का काम यह रगुवर्दास की सरकार ने किया है प्रदान मंत्री आवाश्योधना एक तहत 17,17,911 गरीबों को घर देने का काम यह भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार ने किया है और मित्रों गरीब का गर इसकी रसोई धूएं से भरी हुई होती थी गरीब मा चुला फूंक फूंक कर खाना पकाती थी इसकी नेत्र की जोती चाली जती थी छे फेफडे दूएं से भर जाते थे फाइब्रोसीस हो जाती थी पचास साल होते होते मा विचारी बुडिया दिखने लगती थी क्योंकि घर दूएं से भरा हुआ होती सत्तर साल तक एस सोन्या राहुल की पाटी ने एक घरीब मा की चिंता नहीं करी थी आपने आशिरवाद दिया चौदा में से बारा सिटे कमल की जोली में डाल दी और नरेंद्र मोदी जी ने पाँची साल में चालीस जार सिर्फ एक विदान सबाग शेत्र के अंदर चालीस जार माताओं को गेस का चुलाओं और सिलिंडर देकर उनकी जौपड़ी को धुए से मुक्ट करने का काम ये भारतिये जनता पार्टी को सरकार निक्या मित्रोई घीडिक शेत्र के अंदर देर सारे विकास के काम हुए हैं भारतिये जनता पार्टी एक गोशना पत्र लेकर आई मैं आज मेरे जार्खन के OBC समाज के सभी युवाओं को कहने आया हूँ एक पर मोदी जी के नेत्रुत में कमल पूल की सरकार बना दो आदिवासी और दलीतों का आरक्षन कम करे बगेर पिछड़ा समाज के बच्चों को आरक्षन बढ़ाने का काम ये भारतिये जनता पार्टी की सरकार करने हैं किसानों और दुकानदारों का विमा ये भारतिये जनता पार्टी सुनश्चीत करने वाली है सरकारी नौकरियों में माताओ बेहनों को 33-33 रिजर्वेशनम देने वाले हैं और पिछ्रा वर्गायोक का भी घठन ये भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार करने वाले हैं मित्रो भाजपा की सरकार ने पास साल के अंदर मुख्यमंत्री कुरुसी आसिरवाद योदना के तहट राज्य के किसानों को मोदी जी की योदना मिला कर पचीस जार रुपिय की सहाय पहुचाने का काम ये भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार ने किया है माता बेहने अगर कोई प्रॉपर्टी लेना चाहे तो सिर्फ एक रुपिय में रजिश्ट्री करने की सुरुआत करी सत्तर साल के अंदर जारखंड के अंदर बाईस अजार किलोमीटर रोड बने थे कितने बने थे बोलो भई और जोर से बोलो कितने बने थे एक और सत्तर साल के 22,000 किलोमिटर और पास साल में 22,865 किलोमिटर रोड बनने का काम यह भार देगा यह राहूल बाबा काहे को सोर सरावा करते हो भई आपके 55 साल का हिसाब और हमारा पास साल का हिसाब लेकर आजाओ घीडी के चौराहे पर मेरे युवाँ मोर्चा का अज्यक्स आपको हिसाब किताब दे देगा कि हमने ज्यादा काम झब हर आपको हिसाब प्रियाğ ओल दो साल के बाद वही आपका इलाज हो पाएगा देवगर, जमसदपूर, दुमका और वोकारों में एरपोर्ट बनाना सुरू किया है राची में कैंसर अस्पताल वन्नी सुरू हो गई है पडातु में 4000 मेगावर्ट का बिजली का प्लांट लगा दिया है हजारी बाग, पलामू और दुमका में मेडिकल कॉलेग बनाने की सुरूआ किये जिससे मेरे चारखन के यूआ डाक्टर बनकर गरीबों की सेवा करभाएंगे सिंद्री का कारखाना चालू किया है और धेर सारे काम ये भारतिय जलता पार्टी की सरकार ने किये मित्रो मैं आज इस मंच से ये हजारो हजारो लोगों के सामने कॉंग्रेस अध्यक्स, सोनिया जी और रहाउल बाबा को पूछना चाहता हूँ कि आपने 55 साल में मेरे जारखन के लिए क्या किया इसका जरा हित्याब किता थे कर आई तो मालूम पड़े प्रचार में आए जामूम हो वाले आए तो मागोगे क्या जोर से बोलो मागोगे अरे वो नहीं रेंगे जवाब मैं दे देता हूँ आपको से इन्होंने कुछ नहीं करा बहिए सुन लो इसोनिया मनमोन की सरकार थी पांच साल चली पांच साल में उन्होंने जारखन को 55,253 करोड क्या दिया 55,255 आपने मुदी जी की सरकार बनाई रगुवर्दास की सरकार बनाई पांच साल में 55,000 के सामने भारतिय जन्ता पार्टी ने 3,88,487 करोड रुप्या जारखन को विकास देने और ये विकास की बात करते हैं मित्रों जारखन की जन्ता को गुम्राख मैंने अभी हैमन जी का बासन सुना राहूर बाबा का अभी बासन सुना अजी वो गरीब बात करते हैं के जार्खन वालों का कस्मीर से क्या लेना देना मुझे बता भाई जार्खन की जंता बताए कस्मीर भारत का हिस्दा बने आप चाहते हो या नहीं चाहते हो कि जे माता बेने बताए चाहते है या नहीं चाहते है अरे आपने चोदा में से बारा सिटे दी मोदी जी को प्रदान मंत्री बनाया पहले ही सत्र में धारा तीन सो सक्तर और पैती से को उठार कर भेंग और मित्रोज अमरा कस्मीर भारत मता का मुगुक्मनी बनकर पूरे विश्व के सामने गवरों के साथ खड़ा है कस्मीर के अंदर आज भारत का तिरंग और फैराने का काम देश के प्रदान मंती नरेज बनाया पहले है यह राहूल गांदी के ते जारखन वालों का कस्मीर से क्या लें नरे राहूल बाबा आपको देश का इत्यास मालूम नहीं है कस्मीर बचाने के लिए सबसे ज्यादा सहादत मेरे जारखन के युवा उने दिये जारखन के अंदर जारखन के युवा एक कस्मीर के लिए बरफिली पहाड़ी ओपर अपना लहू बहा है राहू बाबा आपको मालूम नहीं मित्रों ये कहते हैं हमने अभी अभी सुप्रीम कोट ने राम जन्मिन का फैसला सुना दिया बड़ी लंबी सुनवाई चले सो साल से फैसला अधालत में लंबी था 2014 में जब सुनवाई आई कॉंग्रेस के नेता कपिल सिब्बल कहते हैं अभी मत सुनो क्या जन्मिन है मुझे बताओ भाईयो माताई बटाए पीछे बेठी हैं आप चाहते हैं कि नहीं जहां राम लल्ला का जन्म हुआ था वो अध्या के अंदर भव्य राम मंदिर बने चाहते हैं या नहीं चाहते हैं कि पीछे बोलो चाहते हैं या नहीं चाहते हैं कंग्रेस ने सालों तक मजले को लटका कर रखा मोदी जी को आपने प्रधान मंत्री बनाया मैं आपको बताता हूं पुछी दिन में सुप्रीम कोट ने जो फैसला दे दिया है इसके आधार पर आसमान को छुने वाला वाला इसको कोई नहीं रोक्स है मित्रो आप मुझे बताओ ये देर सुरक्सित रहे जार्खन वाले चाहते हैं या नहीं चाहते हैं इस सुनिया मनमोन की सरकार चलती थी पांस साल तक दस साल तक चली आलिया मालिया जमालिया हरोज भूश जाते थे और हमारे जवानों का सर काटकर ले जाते थे और कोई कुछ नहीं बोलता था मोनी बाबा के मुझे उप्ठक नहीं निकल अब चौदा में मोदी जी प्रदान मंत्री बने पाकिस्तान को लगा क्या पड़ पड़ा है बैया तो उरी और कुल्वामा में हमला कर दिया उनको मालुम नहीं था कि उरी और कुल्वामा में हमला तो करें मगर इस बार मौनी बाबा मन मौन सिंग प्रदान मंत्री नहीं है 56 की चाती वाला मोदी प्रदान मंत्री इस बार कॉंग्रेस की सरकार नहीं है इस पर कमल भूल की भारतिय जन्ता पार्टी की सरकार है पूरी और पुल्वामा पर हमला किया गसी दिन में मोदी जी ने सेना और एरपोर्स को हुकम दिया पाकिस्तान के घर में खुशकर हमला करकर पकिस्तान के आतां को अधूर कि फुर्चे फुर्चे उड़ा कि और है लोग कह रहे हैं कि शुधे का जार्खन से क्या लेंदे भाई जार्खन बाबा बताओ ने सुरक्सित रहे हैं अब चाहते हो है नहीं चाहते हो चाहते हो और नहीं चाहते हो यह राहूल बाबा कहता है कि वे इंदेश की सुरक्षा और जारखन का क्या लें देन राहूल बाबा आपकी आंख पर इटालियन चस्मा लगा है आपको मालूम नहीं पड़ेगा मित्रो अभी अभी सिटिजन्सी पेमेंडमेंट बिल लेकर दुआ है और उनके पेट में इनको पेट में दर्द हो गया सालों सालों से जो सेनर टी बंगलादेश पाकिस्तान अफगानिस्तानचा अपना जर्म बचाने के लिए हिंदू उवूद सेख चॉएंड जो सेनर दी आये थै неर्क की एक्टा चेल है ना खाना था ना पीना था ना रोकरी दी ना घर था ना बिजली दी बच्चों की पड़ाई लिखाई बुड़ों की स्वाक्ति की सुईधा है उनको नागरिक बनाना चाहिए नहीं बनाना चाहिए बनाना चाहिए नहीं बनाना चाहिए एक कॉंग्रेस पार्टी कहती है कि ये मुस्लिम विरोधी कोई मुस्लिम विरोधी नहीं बेगी आपको दो आदत पड़ी है ऐसा बोलने की हमने सर्जीकल स्ट्राइक करी आप हमें कहते हो मुस्लिम विरोधी है हमने मुस्लिम महिलाओं को त्रिपल कलाग का अधिकार दिया आप कहते हो मुस्लिम विरोधी है हमने 378 आप कहते हो मुस्लिम विरोधी है और अब हम सिटिजन सीप एहमेंडमेंट दील लेकर आए आप नौर्थिस्ट के अंगर आग लगाने में पड़े हो मगर मैं आज इच मन से आसाम और नौर्थिस्ट के सभी रादियों को कहना चाहता हूं कि नौर्थिस्ट के भाई और बैनों की संस्कृति उनकी भाथा उनकी सामाजिक पहचान और उनके राजदितिक अधिकार अप्सून रहेंगे इसको बचाने की जिम्मेदारी देश के प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के नेत्रूत में चलती हुई सरकार की है इसको उनकी मात्रफी आज नहीं आता है कल मेगाले के मुख्य मंत्री और उनके सारे मंत्री मुझे मिलने आये कि मेगाले ते यह समस्या है मैंने समझा है समस्या ही नहीं है फिर भी उनका हग्रत हा कि कुद परिवर्तन करने पड़ेंगे मैंने उसरी संग्माजी को कहा है कि आप नाताल से क्रिसमस से फ्री हो जाओ उसके बाद आओ आराम से बैट कर सकारत्मकरूप से सोच कर मेगाले क समस्या का समाधान हम निकालेंगे इसमें किसी को डरने की जरूरत नहीं मित्रोय कॉंग्रेस पार्टी कि सालों से हिंदू मुसल्मान का पॉलिटिक्स करती है नक्सलवाद को बड़ावा देती है दंगे कराती है आतंकवाद को कोई कठोर तरीके से कि मोदी चीज़े ऐसा पदान मंत्रिया कर भोगता है तो उसमें उनको तूष्टी करन दिखाई पड़ता है वाट बेंग की पॉलिटिक्स दिखाई पड़ती है वितों मैं बताना चाहता हूं वाट बेंग की पॉलिटिक्स भाजपानी नहीं करी आता इंकवाद को बचाकर आज तक कॉंग्रेस पार्थी वाट बेंग की पॉलिटिक्स करती थी कॉंग्रेस पार्थी आता हो भाईयों मैं आज यहां आया हूं हमारे दो प्रत्यासी आ गया हो बढ़ी दुमों एक ही है साहबादी जी मुझे बताओ सब लोग साहबादी को प्रचंद बहुमत से जित आओगे मगर चीता ना एक काम करना पड़ेगा कितने लोगों के पास मोगाई लेजर रहा ओपर करो पीझे माता है वेहने भी आद लूपर करें उसमेर भी आद उपर करो शॉआ कि लगबल लगबक सब के पास मेरी दबा समाब दोने के बाद पचास फॉन करना है पूरे ज को बेहने को माता को पीटा को चाचा को चाची को मामा को मामी को फुपी को फुपा को करोगे पच्चास फॉन सुनाए नहीं परता करोगे पच्चास फॉन कमल के निसान पर पटन दबाने के लिए कहोगे बागपा सरकार बनाओगे बैसाबादी को विधायक बनाओगे रगुवर जी को मुख्यमंत्री बनाओगे मोदी जी के हाथ मजबूत करोगे तो मेरे साथ दोनों हाथ उठाओ विजाई के संकल्प की मुठी बीचो और प्रचन आवाज से बोलो भरत मता की बंदे माप्रम अबीद नहीं जिन्दाबाद हारत मता की हारत मता की हाक जटता मोटी जिन्दाबाद आप